हेलो बच्चों, आज हम इस वीडियो में कक्षा सात की हिंदी पुस्तिका ज्ञान सागर का सातवां अध्याय स्कूल की छुट्टियाँ पढ़ेंगे। इस पाठ के लेखक है आर के नारायण। इनके द्वारा लिखी गई हम लोग प्रीवियस क्लासेस में भी एक कहानी पढ़े हैं, जैसे दस आमों की कीमत। इन्होंने स्वामीनाथन एक जो व्यक्ति है उसके ऊपर आधारित इन्होंने बहुत सारी कहानियाँ, उनके जीवन पर आधारित बहुत सारी रोचक कहानियाँ लिखी है। तो उसी का दूसरा भाग है ये स्कूल की छुट्टियाँ। स्वामीनाथन जो बच्चा था उसके साथ कुछ ऐसी घटना घटती थी जो नहीं चाहता था फिर भी हो जाती थी, जो कि बहुत ही रोचक भी थी और अच्छी भी थी। तो हम आज इसी के बारे में पढ़ेंगे। इसके लिए आप एक वीडियो भी देख सकते हैं, जैसे यूट्यूब पे आप देख सकते हैं मालगुडी डे। मालगुडी डे जो है आर के नारायण द्वारा रचित इस कहानी पर ही आधारित सीरियल भी बना है और इसमें बहुत, उसमें जो उसका वर्णन किया गया इनके जीवन के चरित्र का, कुछ कुछ घटना का इतनी अच्छी तरीके से वर्णन किया गया है कि आप वो स्टोरी जब पढ़ देखोगे तो बहुत ही आराम से समझ जाओगे कि किस तरीके का बच्चा था और उसके साथ कैसे कैसे घटनाएँ घट जाती थी। तो होप सो आप यूट्यूब पे वो देखोगे, जैसे मालगुडी डे अब जब करोगे, अपलोड करोगे मालगुडी डे, तो उसमें बहुत सारी उनकी स्वामीनाथन की जीवन की कहानियाँ आपको मिलेगी। तो आज हम शुरू करते हैं स्कूल की छुट्टियाँ। अप्रैल में परीक्षाओं के केवल दो सप्ताह पहले स्वामीनाथन को लगा कि पिताजी का मिजाज बहुत खराब होता जा रहा। वे बात बात पर बतंगर बनाने लगे थे, जैसे उन्होंने अचानक अपने बेटे को तंग करने का फैसला ले लिया हो। स्वामीनाथन जो था पढ़ाई में थोड़ा कमज़ोर था, उसे मन नहीं लगता था और उसके पिता जो थे उसे उस पर बहुत ही मेहनत करते थे। वो चाहते थे दिन भर स्वामीनाथन पढ़ाई में लगा रहे और उसके लिए उसकी हर छोटी मोटी बातों पर उसके पिता जो हैं बहुत ज़्यादा ही ध्यान देते थे और उसे मना करते थे करने के लिए और उसे पढ़ाई पर ध्यान देने के लिए कहते थे। और ये सारी बातें जो थी स्वामीनाथन को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी। तो देखते हैं क्या क्या होता है इसमें। उन अचानक उसके बाद क्या होता है, अगर मैं दादी के साथ गपशप कर रहा होता तो उससे कहा जाता कि याद रखो परीक्षा नज़दीक है, तुम्हारी दादी इंतज़ार कर सकती है लेकिन परीक्षा इंतज़ार नहीं करेगी। अगर माँ के पीछे पीछे यदि वो भागता था तो उसे ढूंढवा कर पढ़ाई का आदेश दिया जाता था। अगर तालुका दफ्तर के घंटे के नौ बजे बजाने के बाद उसकी आवाज़ कहीं से सुनाई देती थी तो पिता के कमरे से थी। वे उसे आवाज़ देते थे कि स्वामी तुम अभी सोए नहीं, तुम्हें सुबह जल्दी उठना है, पढ़ना है। स्वामीनाथन का जीवन एक का बहुत ही कठिन समय था क्योंकि उसे पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लगता था और वो बहुत ही सब उसे पढ़ने के लिए उसके पिताजी बहुत ज़्यादा ही उस पर पढ़ाई का दबाव डालते थे। एक दिन उसने चिढ़कर पिता से कहा, आप परीक्षा को लेकर इतने परेशान क्यों हैं? तो उसके पिता कहते हैं, तुम फेल हो गए तो?
तो कहता है, मैं फेल नहीं हो सकता, नहीं हो सकते, लेकिन जब तब जब तुम पढ़ोगे, सवालों का ठीक जवाब दोगे, मान लो तुम फेल हो गए तो उसके पिताजी इस तरह से उसे समझाते हैं और पढ़ने के लिए फोर्स करते हैं, क्योंकि वो पढ़ना नहीं चाहता है और उसके पिताजी चाहते थे कि वो दिन भर जब कमज़ोर है पढ़ने में तो ज़्यादा समय लगाए पढ़ाई में। और उसके पिता क्या कहते हैं, हर तरह से समझाते हैं, कहते हैं तुम्हारे सहपाठी तुम्हें पीछे छोड़कर आगे बढ़ जाएँगे, जिस दिन परीक्षा खत्म हो उसके उस दिन से फिर अपनी मनमर्जी का काम करते हो, करते रहो। स्वामीनाथन ने सोचा कि मान लो मटर मनी राजम और शंकर मुझे छोड़कर दूसरी फॉर्म ए में चले गए तो तो मटर मनी राजम और शंकर जो थे स्वामीनाथन के अच्छे दोस्त थे और वे सारे जो दोस्त थे उनके साथ ही पढ़ते थे। ऐसा आ, सुनते ही पिताजी ने एक और डरावनी बात कह दी, तुमसे नीचे के पांचवी के लड़के जब तुम्हारे सहपाठी बन गए तो। ऐसा सुनते ही स्वामीनाथन परीक्षा की तैयारी में जुट गया। स्वामीनाथन को आधा घंटा दशमलव के सवालों में लगाया। एक तरफ अब परीक्षा के दिन जब आए तब देखिए क्या होता है। एक दिन सूखे होंठ, सूखा गला, स्याही की रंगी उंगलियाँ और थकान, दूसरी तरफ परीक्षा समाप्त होने की खुशी के साथ स्वामीनाथन का अंतिम दिन परीक्षा भवन में निकला। उसके बाद स्वामीनाथन को अचानक लगा कि उसे इतनी जल्दी बाहर नहीं आना चाहिए था, क्योंकि अंतिम जो परीक्षा थी वो तमिल पेपर की थी और तमिल पेपर की परीक्षा पाँच बजे शाम तक थी, लेकिन वो साढ़े चार में ही निकल जाता है और निकल कर देखता है कि सारे बच्चे अभी परीक्षा दे रहे हैं। तो आखिर इतनी जल्दी हो जाते हैं। छह प्रश्न उसे हल करने थे। पहला प्रश्न उसे संतोषजनक रूप से किया था, मतलब ठीक से किया था। दूसरे प्रश्न को में उसे संदेह था, तीसरा ठीक था और चौथा जो उसे साफ पता था कि वह गलत है, लेकिन उसे सही आता भी नहीं था। और छठा जो था वो सबसे अच्छा था, उसका उत्तर देने में उसे सिर्फ एक मिनट लगा, तो इसलिए उसे ये सवाल बहुत ही अच्छा लगा। उसने इस सवाल आ, उसने यह सवाल साढ़े चार बजने में दो मिनट पहले पढ़ा और एक मिनट बाद ही उसने उत्तर लिखना शुरू किया। ठीक साढ़े चार बजे ख़त्म भी हो गए। तो आप सोच सकते हो कितना जल्दी लिखा हो। दूसरा प्रश्न, सबसे जो अंतिम प्रश्न था, लास्ट प्रश्न छठा, ब्राह्मण और शेर की कहानी का उसे क्या शिक्षा मिलती, ये प्रश्न था। उसका जवाब जो था उसने क्या लिखा था सुनिए। एक ब्राह्मण तालाब के किनारे से गुजर रहा था, दूसरे किनारे में एक शेर ने उसे आवाज़ लगाई और उसे सोने की चूड़ी देने की बात कही। ब्राह्मण ने पहले तो चूड़ी लेने से मना किया, किंतु जब शेर ने उसे अपने भोला भाला और सच्चा बताया तो ब्राह्मण पानी में चलकर उसके पास गया।
इससे पहले कि वह चूड़ी लेने के लिए हाथ बढ़ाता, वह शेर के पेट में पहुँच गया, अर्थात खा गया। स्वामीनाथन ने कभी सोचा ही नहीं था कि इस कहानी में कोई शिक्षा थी, क्योंकि वो कहानी तो पढ़ा था, लेकिन इससे शिक्षा क्या मिलती है वो समझ, समझा नहीं था, बस रीडिंग करके छोड़ दिया था। लेकिन उसे लगा कि इसमें शिक्षा होनी चाहिए, क्योंकि प्रश्न पत्र में कहा गया है। उसे यह निर्णय करने में एक मिनट लगा कि कहानी की शिक्षा यह है कि जब शेर सोने की चूड़ी दे तो हमें नहीं लेना चाहिए, या फिर सोने की चूड़ी का प्यार आदमी को की जान ले सकता है। तो इस तरह से इस प्रश्न का हल जो है वो मन ही मन सोचता है और उसके बाद उसे दूसरा उत्तर जो है ज़्यादा सही लगता है और वही लिख के चल पड़ता है। वो अब जब बाहर निकल जाता है तो सोचता है कि अब आधा घंटा वो करे क्या, लेकिन सबसे पहले हॉल से निकलते हुए उसे अटपटा सा लगा। दूसरे लभी लड़के अभी उसकी जगह तरह जल्दी और सही सही उत्तर क्यों नहीं दे पाते, क्योंकि उसकी तो जल्दी हो गई, बाकी सारे क्यों इतनी देर तक लिख रहे हैं, उसे ऐसा लगता है। उसे समय काटना मुश्किल हो गया। घंटी बजी, दो दो तीन तीन की टोलियाँ में लड़के बाहर निकले। पिछले तीन घंटे का वातावरण एकाएक बदल गया, चारों ओर उत्साह और बातचीत का कोलाहल भर गया। तो इस तरह से सभी बच्चों की जो थी परीक्षा, अंतिम परीक्षा जो थी वो ख़त्म हो जाती है। सब बच्चे बाहर निकल के खुशी खुशी बाहर निकलते हैं। जब सभी बच्चे बाहर आते हैं तो आपस में बातचीत करते हैं ना कि तुमने इसका सवाल का जवाब क्या लिखा, कितना लिखा। तो उसी तरह स्वामीनाथन भी अपने दोस्तों से बात करता है कि तुमने अंतिम सवाल का जवाब क्या लिखा, सोने तो कौन सा शिक्षा वाला, तुम्हें याद नहीं कि अध्यापक ने क्लास में क्या बताया था, सोने की लालच में ब्राह्मण की जान चली गई, यही तो उत्तर होगा। सोना वहाँ कहाँ था, स्वामीनाथन ने आपत्ति की, वहाँ तो सिर्फ सोने की चूड़ियाँ थी, तुमने इसका जवाब कितना लंबा दिया, एक पृष्ठ, बच्चे बोलते हैं। स्वामीनाथन को यह उत्तर अच्छा नहीं लगा, उसे सिर्फ एक पंक्ति लिखी थी, एक पंक्ति में ही उसने इस प्रश्न का उत्तर कंप्लीट कर लिया था। क्या तुम्हें इतना लंबा जवाब नहीं लिखना चाहिए था? थोड़ी देर बाद उसे राजम और शंकर मिले। हाँ भाई, तुम लोगों का पेपर कैसा गया, तुम्हें कैसा लगा, शंकर ने पूछा। तो सभी आपस में बातचीत करते हैं। तो स्वामीनाथन बोलता है बुरा नहीं था। वही राजम जो था उसका दोस्त, वो बोलता है मुझे तमिल से ही डर लगता था, अब लगता है मैं बच गया, पास होने लायक नंबर तो मिल ही जाएँगे, नहीं शायद ज़्यादा मिलेंगे, एक क्लास। शंकर बोला, अरे सुनो, स्वामीनाथन कहने लगा, एक बेवकूफ़ ने शिक्षा वाले सवाल के जवाब में पूरे एक पृष्ठ लिख डाला है, मैंने तो तीन चौथाई पृष्ठ ही भरा, राजम बोला। तो इस तरह से उस अंतिम प्रश्न पे सभी आपस में बातचीत करते हैं सभी बच्चे।
तो कुछ बोलते हैं कि आधे से थोड़ा ज़्यादा है। इस तरह से आपस में बात करते हैं। लेकिन मन ही मन स्वामीनाथन जो है वो सोचता है कि मैंने तो इतना कुछ भी नहीं लिखा है। और फिर भी वे सब छुट्टी की खुशियों में अपनी अपनी बातों में भूल जाते हैं। अरे तुम लोग जानते हो ना, कल से स्कूल की छुट्टी है, तो फिर कल क्या करोगे? किसी ने पूछा। मैं अपनी किताबें चूल्हे में डाल दूँगा, स्वामीनाथन बोलता है, क्योंकि उसे पढ़ाई बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो वो सीधा सा जवाब देता है कि सारी पुस्तकें जो है वो चूल्हे में डाल देगा। वहीं शंकर बताता है कि मेरे पिताजी ने पढ़ छुट्टियों में पढ़ने के लिए कुछ कहानी की किताबें ला दी हैं, जहाजी सिंदबाद और अली बाबा। मनी हाथ ऊपर उठाता हुआ छींकता हुआ आया। वक्त बहुत कम था, वरना मैं आखिरी सवाल तो उड़ा ही सकता था। मटर भी कहीं से प्रकट हुआ। उसने बाएँ गाल पर स्याही की लकीर, बड़ी लकीर थी। पंद्रह मिनट बाद घंटी बजी। सारा स्कूल हॉल में इकट्ठा हुआ। सबके चेहरों में खुशियाँ थी, बातों में अपनी अच्छी दोस्तों की झलक थी। अध्यापक भी अपनापन दिखाते हुए खुश लग रहे थे। हेडमास्टर साहब मंच पर आए और शोर को थमने का इंतजार करने के बाद उन्होंने छोटा सा भाषण दिया। उन्होंने कहा कि स्कूल की स्कूल जून की उन्नीस तक बंद रहेगा और बीस को खुलेगा। तब उन्होंने आशा व्यक्त की सभी बच्चे अपना समय नष्ट नहीं करें और कहानियों की किताबें पढ़ेंगे, अगली क्लास में की कहा की किताबें पर नज़र डालेंगे, क्योंकि वे आशा करते हैं कि अगली क्लास में सभी चले जाएं। अब एक मिनट और प्रार्थना होगी, उसके बाद सभी बच्चे घर को जाएंगे। तो इस तरह से जो अंतिम समय में जो है प्रधान अध्यापक चार्य जो हैं वो सभी बच्चों को ये सारी बातें समझाकर और घर जाने की सलाह देते हैं। उसके बाद सारे बच्चे एक साथ बाहर झुंड में निकलते हैं। उसके बाद आपस में जो है झुंझलाहट झुंड में निकलते हुए तूफान की तरह सब एक दूसरे पे अपना अपना अंतिम छुट्टी का आनंद लेते हैं। मनी स्कूल के गेट पर तेजी से कदम किया और किसी का कलम छीना, दवात और सबको तोड़कर एक दूसरे पे फेंकने लगा। उसके साथ उसके आसपास लड़कों की खुशी उत्तेजना में भरी पड़ी थी। एक चीज एक एक चीज के टुकड़े टूटने और खुशी के चित्कार उठती थी। स्वामीनाथन ने भी अपनी दवात खुद ही अपने सिर पर उलट ली थी और बहती स्याही से उसकी आंख के नीचे काले दायरे पड़ गए थे। पुलिस ने उनका एक सिपाही सड़क को से गुजरा। मनी ने उसे आवाज़ दी, सिपाही जी, सिपाही जी, इन लड़कों को गिरफ्तार कर लो।
इस तरह से सभी बच्चे जो है अंतिम छुट्टी के अंतिम समय में सभी मस्ती से सराबोर रहते हैं। फिर कुछ और दावत दवातें फोड़ी गई, कुछ ने कलम तोड़े। इस तरह सभी बच्चे तमाशे के बीच मनी ज़ोर से बोला, कोई सिंगाराम की पगड़ी ले आए, मैं उसे रंग दूँगा। और सिंगाराम जो था, उस स्कूल का जो था चपरासी था, जो कि गेट पर था। जैसे उसने सुनी कि वे सब मेरी पगड़ी रंगने की योजना बना रहे हैं, वह डंडा लेकर भीड़ की तरफ़ दौड़ा और उधम मचाने वाले को तितर बितर कर दिया। इस तरह से सभी बच्चे जो है अपने घर को पहुँच जाते हैं। तो इस तरह से इस पार्ट का यहीं पर समाप्त होता है ये पार्ट। इस तरह की स्वामीनाथन के जीवन की अनगिनत कहानियाँ हैं जो आपको मालगुडी डे इस तरह से आप सर्च करेंगे तो बहुत सारी कहानियाँ आपको देखने की इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग कहानियाँ हैं। आप ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छी कहानी इनके ऊपर आधारित। ये कहानी एक तरह से बच्चे के मनोभाव की है कि बच्चा कुछ सोचता है, जैसे उस सभी के माता पिता डांटते हैं पढ़ाई के लिए, कुछ भी करते हैं, उसी तरह स्वामीनाथन के भी पिताजी डांटते थे, लेकिन उसका बाल स्वभाव वो कुछ और ही सोचता था और उसे उतना मन ही नहीं लगता था पढ़ाई में, चाहे वो कितना भी पढ़े उसे समझ में आता ही नहीं था। तो बहुत ही रोचक इसके साथ बहुत सारी घटनाएँ घटी हैं जीवन में, तो उन सारी घटनाओं को एक कहानी का रूप दिया गया है। तो होप सो आपको ये कहानी बहुत अच्छी लगी होगी और आप मालगुडी डे ज़रूर दीजिए, देखिएगा, बहुत ही अच्छी कहानी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आपने कितने बच्चों ने, अपने किस, बहुत से बच्चों ने या फिर कितने बच्चों ने ये मालगुडी डे देखी है या देखे, देखने की कोशिश की, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तब आपको सही मायने में और असल में आपको स्वामीनाथन के जीवन के बारे में पता चलेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।